हेलो फ्रेंड विल्कम टुमाई इडू चनल में चनल आपका स्वागत है तो आज हम बनाएंगे अलफी का लड़ू जो कि बहुत ही हिल्दी होता है हमारे वाड़ी के लिए और वीडियो में तक बने रहें नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे तो चलिए हम चुरू अलफी को हम भून लेंगे और गईफ का आच यहां पर हम फ्लो रखेंगे और अलफी को चला लेंगे बराबर चलाएंगे इतको तो अलफी में अच्छी तरह स्पुस्पू आने लगा है और भून भी गया है तो गईफ को आफ कर दूँगे और इसको एक ठालिम निकाल लेंगे तो अब इसको मित्ति जार में पीफ लेंगे बहुत ही बार एक ही पीशेंगे और इफी तरह हम पीशेंगे बहुत ही बार एक ही पीशा गया है तो इसी तरह हम सारे अलफी को पीफ लेंगे तो यहां पर हम एक पाउ तीखुर लिये हैं और गईफ सान करेंगे और इसमें डालेंगे कराही में घी और तीखुर को मैं बूल लूँगे और गईफ कांज फ्लो रखोंगे और तीखुर थोड़ा फैवर डाल दूँगे तो तीखुर का अच्छी तरह से बूल लेंगे बराबर चलाएंगे तो अच्छी तरह से बुन गया है तो इसको भी एक ठालिम निकाल लेंगे तो क्राएं में फिर फिगी डालेंगे तो अब इसमें डालेंगे हल्दी बाउडर तो हल्दी को चलाते जाएंगे अच्छी तरह से ताके जलेने तो हल्दी को में अच्छी तरह चला लेंगे और हल्दी अच्छी तरह से बुन भी गया है तो इसको हम निकाल लेंगे ठाले में और फिर से हम हल्दी को भूल लेंगे और इसको भी ठाले में निकाल लेंगे तो गोंद है गोंद को भी में भूल लूंगी कराहे में और गय स्कुआन कर तूंगी और गी तो इसमें गोंद को भूल लूंगी अच्छी कराहे में इसको तलूंगी तो अब गोंद को मिक्ति जारन पीफ लेंगे तो गोंद को अच्छी तरह से पीफ लिए हैं और यह अलसी पाउडर है अब इसमें हम गोंद डाल देंगे पीछा हुए और काजु बादाम जो कि इसको भी बिसी जार में पीफेंगे आप चाहें तो काड़ कर इसको डाल सकते हैं बारे के काड़ कर यहां पे हम पीछे हैं और फिर से मैं काजु बादाम पीफ लोंगे तो इसको भी मिला देंगे और सुखा नारियल है और सुखा नारियल को भी पीफ लोंगे मुफिजार में तो यहां पे हमने गोल ले लिए हैं और इसको अपने हाथों से तोड़ देंगे बिल्कुल बारी की इसको अच्छी तरह हम तोड़ लिए गुड़ को तो यहां पर शोट है इसको भी डाल देंगे और नारियल पीफा हुआ इसको भी डाल देंगे और मखाने को और काटकर डाल दूँगी और चोहा रहा है और हल्दी पाउडर और तीपुर को भी डाल देंगे इसी अल्फी पाउडर में और यह थोड़ा फस्वोट है इसको भी डालूँगी और जो गुड़ है आप चाहें तो गुड़ को गला कर भी बान सकती हैं कि यहाँ हम गुड़ चोड़े हैं तो इसको हम अच्छी तरस मिला देंगे फाई फामागरी को तो अब इसमें हम डालेंगे अल्फी का तेल इससे अल्फी का लड़ू बहुत ही टेश्टी बनता है और फेहत के लिए अच्छा होता है तो इसको बराबर चला लेंगे और हाथ से मसल लेंगे अच्छी तरह से ताकि फाई फामागरी मिल जाए और इसी तरह हम दुनों हाथ दोके सहायता से लड़ू को बना लेंगे तो अल्फी के लड़ू बनके तयार हो गया है एक खाने में बहुत ही टेश्टी लगता है और बहुत ही हिल्दी होता है मारबाड़ी के लिए और हड़ी को भी मजबूत बनाता है तथाफात में कमजोरी को भी डूर करता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी मिलते हैं नेस्ट वीडियो के तब तक लिए बाई